उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज में माफिया अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ एहमद की संसनी खेज अंदाज में हुई हत्या के बाद CM योगी आदित तिनाथ ने एक हाई लेवल बैठक बुलाई थी देर रात करीब तीन बजे ये बैठक समाप्त हुई सूतरों की माने तो बैठक में इस बात पर मन्थन किया गया कि यूपी में कानून विवस्था कायम रखने के लिए हर संभव कदम उठाए जाएंगे इसी बीच सीम योगी ने भी लोगों से अपील की है कि लोग अफवाहों पर ध्यान ना दें और शांती व्यवस्था बनाए रखे मुक्यमंत्री योगी आदित तिनाथ ने अधिकारियों को फील्ड में सतरकता बरतने के निर्देश दिये हैं होने कहा है कि प्रदेश में शांती व्यवस्था बनी रहनी जाहिए इस से सभी प्रदेश वासी सहयोग भी कर रहे हैं आम जंता को किसी प्रकार की परेशानी ना आए इसका भी ध्यान रखा जाए सीम योगी ने कहा कि कानून के साथ कोई भी खिलवाल ना करें सीम योगी ने जनता से अपील की है कि किसी भी तरह की अफवा पर ध्यान ना दे अफवा फैलाने वालों पर सक्त कारवाई भी की जाएगी